Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार सारे मेरे प्यारे बच्चों का फिर से स्वागत है Jay Academy के शानदार प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों आज कुछ नया दिख रहा है पीछे, डेफिनेटली बहुत सारी कुछ नई चीजें मैं हमेशा बोलता हूँ स्टार्ट कर रहा हूँ। अब हम थोड़ा सा ट्रिक के वे में भी चलेंगे ताकि जो भी पूरे बायोलॉजी केमिस्ट्री फिजिक्स में जो ट्रिक्स है ना वो भी मैं आपको यहाँ निकाल के बताऊंगा। स्टैंडर्ड क्वेश्चंस होंगे उनकी ट्रिक्स होगी, कुछ ऐसी चीजें जो याद करनी है, एमटीआर वाली जो चीजें हैं उनको भी हम ट्रिक से याद करेंगे। तो आज जो हमारे पास में ट्रिक है वो कौन सी ट्रिक है, तो आज हमारे पास endocrine ग्लैंड्स एंड उनके hormones की ट्रिक है। तो डेफिनेटली इस ट्रिक को अगर आपने याद किया तो आपके एग्जाम्स के क्वेश्चंस यहाँ से गिरने के चांसेस भी हैं। ये कहां कहां आपके BSc nursing, NEET, paramedical biology में ये बहुत सारी चीजें आपके काम आने वाली है। तो आराम से हम देखेंगे हमारे पास में ये टेन ग्लैंड्स हैं ह्यूमन के अंदर। कौन कौन सी ग्लैंड्स है अगर मैं बात करूं तो आप देखो hypothalamus, pituitary, pineal, thyroid, parathyroid, thymus, pancreas, adrenal, ovary and testis. ये सारी ग्लैंड्स हमको देखने को मिलती है। ये दस ग्लैंड्स हैं ह्यूमन के अंदर, लेकिन सर ये दस ग्लैंड्स हम भूल जाते हैं। तो अब आज के बाद आप नहीं भूलेंगे, क्योंकि मैं आपको एक कहानी सुना रहा हूं। कहानी कुछ ऐसी है कि आपके चार दोस्त हैं और हम किसी एक दोस्त से बात कर रहे हैं, हम किसी एक दोस्त से बात कर रहे हैं। जिस दोस्त से हम बात कर रहे हैं उसको क्या बोला हमने कि भाई तुम जो बाकी दो दोस्त हो ना, भाई चार दोस्त हैं उसमें से हम एक दोस्त से खुद बात कर रहे हैं या नहीं, उसको हमने बोला कि भाई बाकी जो दो दोस्त हैं ना वो कहीं और गए हैं। क्यों गए हैं घूमने? क्योंकि कुछ डॉक्यूमेंट्स उनको लेके आने हैं ताकि उनका जो चौथा दोस्त है वो क्या दे सके, उनकी जगह पे टेस्ट दे सके। अब आप ट्रिक देखो, हाई पिटोपिन ये एक दोस्त है, तो हाई पिटोपिन, Thyroid, पैराथायराइड ये बाकी दो दोस्त हो गए। थाइमस गए हैं, क्यों गए हैं थाइमस? पैन कार्ड और आधार कार्ड लेने, ताकि ओवरी जो है वो क्या दे सके, टेस्ट दे सके। तो ये ट्रिक हो गई। अब इस ट्रिक में कौन कौन सी ग्लैंड्स कैसे कैसे आ गई वो देखो। High for hypothalamus, high for क्या हो गया हमारा हाइपोथैलेमस। पीटोपिन में पिटू हो गया हमारा pituitary ग्लैंड्स, पिन हो गया हमारा pineal glands, thyroid, parathyroid and thymus हो गई हमारी अपने आप में ग्लैंड्स, क्योंकि इनका एकदम हमने पूरा पूरा एब्रीवेशन ही एज ए ट्रिक ले रखा है। गए हैं पेन, पेन फॉर हमारा पेनक्रियाज, आधार हो गया एड्रिनल ग्लैंड लेने, ताकि ओवरी, ओवरी फीमेल में हो गई बेटा, एंड टेस्टिस में क्या हो गया, टेस्टिस में, टेस्टिस मेल के अंदर। तो इस एक कहानी से हमने दसों के दसों क्या कर ली, ह्यूमन ग्लैंड्स को याद कर लिया। अब चलते हैं इससे कहानी आगे। अब हमारे पास में इनके hormones के बारे में बात करते हैं। अब तो हमने ग्लैंड्स तो देख ली, लेकिन इन दसों ग्लैंड के बाकी और भी फीचर्स हैं और भी hormones हैं, उनको कैसे याद करें? तो चलो सबसे पहले हमारे पास में आता है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के बारे में बात करें तो हाइपोथैलेमस दो hormone निकालता है। कौन कौन सा? एक है रिलीजिंग hormone और एक है हमारा इनहिबिटिंग hormone. तो रिलीजिंग hormone और इनहिबिटिंग hormone दो hormone निकालता है, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं, मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। तो मास्टर कौन है भाई साहब? मास्टर है pituitary ग्लैंड। अब pituitary ग्लैंड में दिक्कत है, pituitary ग्लैंड के दो हिस्से हमारे पास, एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस। अब एडिनोहाइपोफाइसिस में क्या होता है, इसके दो हिस्से हैं, कौन कौन सा? एक है पार्स डिस्टैलिस और एक है पार्स इंटरमीडिया।
पार्स डिस्टालिस जो है उसको हम बोलते हैं एंटीरियर Pituitary. यहां से छह hormone निकलते हैं। कितने hormone? छह hormone. सर फिर से छह हो गए, इनकी फिर दिक्कत हो गई याद करने की, इसकी भी ट्रिक है अपने पास में। पार्स इंटरमीडिएट से एक ही hormone निकलता है, ट्रिक की जरूरत ही नहीं है। एमएसएच मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग hormone, ये hormone मेलेनिन निकालने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। न्यूरोहाइपोफाइसिस पार्स नर्वोसा, ये क्या हमारा पोस्टीरियर Pituitary. अब देखो बेटा, एडिनोहाइपोफाइसिस न्यूरो, तो एडिनो के दो पार्ट और न्यूरो के एक ही पार्ट है, क्लियर है। तो यहाँ न्यूरोहाइपोफाइसिस, तो हमारे पास में यहाँ पार्स नर्वोसा एन एन हो गया, तो रिलेट कर लोगे आप। अब यहां से दो hormone निकलते हैं, ध्यान रखना कि यहाँ पे न्यूरोहाइपोफाइसिस ये hormone बनाता नहीं है, हाइपोथैलेमस इस hormone को बनाता है, इसकी तो बस इसको स्टोर करती है। इन दो hormone का प्रोडक्शन कहां होता है? हाइपोथैलेमस में। स्टोर कहां होता है? Pituitary में। कौन से दो hormone निकलते हैं इससे? भाई इसके छह ट्रिक तो हम बाद में देखेंगे। ये एक hormone देख लिया एमएसएच, यहाँ पे दो hormone कौन कौन से हैं? वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन। ये कैसे याद होगा? तो देखो बेटा, न्यूरोहाइपोफाइसिस में क्या बोलेंगे? पार्स नर्वोसा। तो नर्वोसा में बेटा स्पेलिंग क्या आ रही है? N E R V O S A, तो वी ओ है ना, तो V for vasopressin, O for oxytocin, clear है। तो पार्स नर्वोसा में वो आ रहा है ना, वो वो बोले तो वैसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन, किसमें? न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो इन दोनों hormone का प्रोडक्शन कहां हो रहा है? हाइपोथैलेमस में। सुप्रा ऑप्टिकल न्यूक्लियाई में इसका फॉर्मेशन होता है और स्टोर कहां होती है हमारे यहाँ पे न्यूरोहाइपोफाइसिस में। अब ये छह hormone कौन से हैं जो एंटीरियर Pituitary से निकलते हैं? किससे निकलते हैं? एंटीरियर Pituitary या फिर एडिनोहाइपोफाइसिस से निकलते हैं। चलिए देखते हैं। तो अब इसकी एक ट्रिक है बेटा हमारे पास में। अब ट्रिक क्या है हमारे पास, एक कहानी फिर सुनो। एंटीरियर Pituitary ग्रो करने के बाद प्रो हो गई। जैसे बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो गेमिंग खेलते हैं, तो क्या बोलते हैं, सर ये तो प्रो प्लेयर है। तो देखो, यानी एंटीरियर Pituitary ग्रो करने के बाद प्रो हो गई, Thyroid और फॉलिकल को स्टिमुलेट करने लगी। भाई प्रो हो गई तो क्या किया उसने? Thyroid और फॉलिकल को स्टिमुलेट करने लग गई। तो एसीटी देख मुझे लज्जा आ गई, तो एसीटी देख मुझे क्या आ गई? लज्जा, मतलब शर्म आ गई बेटा। अब इस कहानी को हमने देखा, इस कहानी से सारे hormone निकल जाएंगे हमारे। कौन कौन से छह hormone निकाल रहे हैं हमको। तो देखो अब यहाँ पे एंटीरियर Pituitary, तो हमारे पास कौन सी ग्लैंड है? एंटीरियर Pituitary ग्रो कर गई, मतलब growth hormone. तो पहला hormone कौन सा हो गया? growth hormone. ग्रो करने के बाद प्रो हो गई, प्रो बोले तो बेटा हमारे पास में प्रोलैक्टिन, तो हमारे पास में कौन आ गया? प्रोलैक्टिन hormone आ गया। ये नंबर दो पे प्रोलैक्टिन। तीसरे नंबर पे Thyroid स्टिमुलेटिंग hormone, तो Thyroid एंड फॉलिकल, तो Thyroid से क्या हो जाएगा? टीएसएच hormone. तो यानी हमारे पास हो गया नंबर थ्री पे Thyroid स्टिमुलेटिंग hormone. फिर और फॉलिकल, फॉलिकल से एफएसएच hormone जो फॉलिकल पे काम करता है। कितने हो गए? चार hormone को स्टिमुलेट करने लग गई। अब यहां पे चार हो गए, अब दो और कौन बचे हमारे पास में? एसीटी एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक hormone, ये कितना हो गया? पांच नंबर पे।
को देख मुझे लज्जा आ गई, लज्जा फॉर एलएच लुटिनाइजिंग hormone. तो ये कितने hormone हो गए हमारे पास? छह hormone. तो अब आपको एक ट्रिक ध्यान रखनी है कि एंटीरियर pituitary ग्रो करने के बाद में प्रो हो गई, ठीक है, ग्रो करने के बाद में प्रो हो गई, Thyroid और फॉलिकल को स्टिमुलेट करने लगी प्रो होने के बाद में, और एसीटी को देख मुझे लज्जा आ गई, मतलब ऐसी सिचुएशन को देख के मुझे लज्जा आ गई। तो एसीटी का आपने क्या एब्रीविएशन ले लिया? ऐसी सिचुएशन, ठीक है। तो एसीटी को देख मुझे लज्जा आ गई, क्यों? क्योंकि वो स्टिमुलेट करने लगी, प्रो तो हो गई, स्टिमुलेट भी करने लग गई, तो उससे देख के मुझे लज्जा आ गई। क्लियर है? तो यहां पे हमने pituitary को एकदम ट्रिक से कर लिया खत्म। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं भाई, हमको तो टेन के टेन ग्लैंड्स देखनी है। पीनियल ग्लैंड्स एक ही hormone निकालती है बेचारी, क्या? मेलेटोनिन। क्या करती है? बायोलॉजिकल साइकिल को मेंटेन करने का काम करती है ये। Thyroid ग्लैंड, अब Thyroid ग्लैंड में देखो बेटा हमारे पास में ट्राई आयोडो थायरोनिन और ट्रेटा आयोडो थायरोनिन है, टी थ्री और टी फोर। थायरोक्सिन किसको बोलते हैं? टी फोर को। थायरोक्सिन किसको बोलते हैं? टी फोर को, ध्यान रखना बेटा। अब यहां पे एक है पैराथायराइड, इससे एक hormone निकलता है पैराथार्मोन, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। थाइमस, एक ही hormone निकलता है थाइमोसिन। क्या करता है ये? हमारी जो लिम्फोसाइट्स है उनको डेवलप करने का काम करता है, प्राइमरी लिम्फोसाइट ऑर्गन के डेवलपमेंट में ये हेल्प करता है। एड्रिनल ग्लैंड, अब ये इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारे पास में जो pituitary ग्लैंड थी वैसे ही इंपॉर्टेंट ये भी है। अब यहां देखो बेटा, एड्रिनल ग्लैंड के दो हिस्से हो गए, कौन कौन से? एड्रिनल कॉर्टेक्स और एड्रिनल मेडुला। एड्रिनल कॉर्टेक्स में बात करें तो यहाँ पे दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले एड्रिनल कॉर्टेक्स में लेयर होती है, क्या होती है? लेयर्स होती है। कितनी लेयर्स होती है? तीन लेयर्स होती है। सर ये लेयर से ऑर्डर पूछ लेते हैं तो याद कर लेंगे। अब यहां ध्यान रखोगे, मेरी गर्लफ्रेंड ऐसी, बहुत सारे बच्चों के प्यारे चेहरे पे स्माइल आ गई है, कैसी? ऐसी, याद आ रहा है कुछ कुछ? ये किसी फेमस एक्टर का डायलॉग भी है, कैसी ऐसी। तो मेरी गर्लफ्रेंड ऐसी। अब गर्लफ्रेंड को क्या लिखा? जी एफ आर, और ऐसी को क्या लिखा? ए सी ई। अब इसके पीछे क्या ट्रिक है? इसके पीछे इस तरीके से ट्रिक है, देखो, जोना ग्लोमेरुलोसा जी, उसके बाद में zona fasciculata F, zona reticularis R. Clear है? तो जी एफ आर समझ में आ गया बेटा। तो zona glomerulosa, zona fasciculata and zona reticularis. अब यहां से कौन कौन से hormone निकलते हैं? तो गर्लफ्रेंड ऐसी ना बेटा, तीन तीन अल्फाबेट मैच कर लो, तो ए के नीचे जी के नीचे क्या है? ए। तो अब यहां से जोना ग्लोमेरुलोसा क्या निकलेगा? एल्डोस्टेरोन निकलेगा। क्या निकलेगा? एल्डोस्टेरोन। और एल्डोस्टेरोन क्या करता है? सोडियम को एब्जॉर्ब करता है, उसके पीछे पीछे पानी आ जाता है किडनी के अंदर। तो सोडियम क्या है? मिनरल, तो इसको क्या बोलेंगे? मिनरलोकॉर्टिकॉइड। उसके बाद में बेटा जोना फैसिकुलेटा क्या निकालती है? कॉर्टिसोल। और कॉर्टिसोल क्या करता है बेटा? डायबिटोजेनिक hormone होता है, ग्लाइकोलाइसिस करवाना शुरू कर देगा ये। तो यानी यहां ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स बोलेंगे इसको। जोना रेटिकुलरिस ये क्या करेगा बेटा? ईस्ट्रोजन निकालेगा, और ईस्ट्रोजन क्या हमारे पास में? सेक्स hormone, तो इसको बोलेंगे सेक्स कॉर्टिकॉइड।
अब एक चीज देखो बेटा, ये सारे के सारे कॉर्टिकॉइड्स hormone थे, तो इनको सबको क्या बोलते हैं? कॉर्टिकॉइड्स बोलते हैं। तो एड्रिनल कॉर्टेक्स काफी इंपॉर्टेंट है, क्यों? सवाल लेयरिंग से पूछ सकते हैं, सवाल hormone से पूछ सकते हैं, सवाल hormone के नेचर से पूछ सकते हैं, मिनरलो है, ग्लूको है, सेक्स कॉर्टिकॉइड्स है। क्लियर है? तो गर्लफ्रेंड ऐसी, अब ये मामला खत्म हो गया। अब एड्रिनल मेडुला में बात करें बेटा, तो यहां एड्रेनालिन, एड्रेनालिन का दूसरा नाम एपिनेफ्रिन, नॉर एड्रेनालिन दूसरा नाम नॉर एपिनेफ्रिन। ये इमरजेंसी hormone होते हैं, इमरजेंसी कंडीशन में हमको एकदम स्टक कर देते हैं, बॉडी को बैलेंस, बॉडी को एकदम मेटाबॉलिज्म को क्या करते हैं, अवेयर करते हैं, बॉडी को एकदम इमरजेंसी कंडीशन में एकदम ध्यान रखते हैं कि हाँ बॉडी एकदम क्या कर पाए, रिस्पॉन्ड कर पाए प्रॉपर। तो सारे मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल कौन करता है हमारे लिए इमरजेंसी कंडीशन में? एड्रिनल मेडुला। पेनक्रियाज, पेनक्रियाज में बेटा थोड़ा रिस्पेक्टिव वर्ड है बेटा, ध्यान रखना। पेनक्रियाज आते ही हम बोलते हैं ना सर जिगर का टुकड़ा, तो वो लिवर होता है। वैसे ही पेनक्रियाज अग्नाशय हमारा, तो इसमें क्या ध्यान रखोगे? अल्फा, जैसी अल्फा आए, अल्फा मतलब हम बोलते हैं ना अल्फा, जो लोग डिस्कवरी देखते हैं उनको पता है अल्फा मेल, वो मेल जो डोमिनेंट होता है, तो अल्फा अब डोमिनेंट है तो हमको क्या करना पड़ेगा, रिस्पेक्ट देंगे उसको। कैसे रिस्पेक्ट देंगे? अल्फा जी, अल्फा जी, तो अल्फा जी मतलब अल्फा सेल्स क्या निकालेगी? ग्लूकागोन निकालेगी। पीछे कौन बची? बीटा, तो बीटा से इंसुलिन निकलेगा। एक याद रख लो, अल्फा जी, तो अल्फा से ग्लूकागोन, बीटा से इंसुलिन। ओवरी में बात करें बेटा तो कौन होगा हमारे पास में? ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, हमको याद है। टेस्टिस में बात करें बेटा तो अब हमको टेस्टिस में भी पता है क्या निकलेगा, टेस्टोस्टेरोन निकलेगा। तो टेस्टोस्टेरोन को ही क्या बोलते हैं, मेल में निकलता है तो एंड्रोजन hormone बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंड्रोजन hormone. क्लियर है? तो इस तरीके से ये टेन ग्लैंड कौन कौन सी है इसकी ट्रिक देख ली हमने। फिर हमने pituitary ग्लैंड से कौन से hormone निकलते हैं, छह, उसकी ट्रिक देख ली। और एड्रिनल ग्लैंड में कॉर्टेक्स वाला हिस्सा जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में भी ट्रिक देख ली। तो इस तरीके से हमने एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट कवर कर लिया ट्रिक्स का, जिसमें hormones के बारे में बात की, endocrine ग्लैंड्स के बारे में बात की। तो डेफिनेटली वीडियो डेफिनेटली आपको अच्छा लगा होगा, आपको ट्रिक्स अच्छी लगी होगी। तो एक रिक्वेस्ट है मेरी आप लोगों से, इन वीडियोस को शेयर कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिएगा, और अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पे तो डेफिनेटली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, because BSc nursing, lab assistant ऐसे ही कोर्सेज को लेके Jay Academy हमेशा आता रहता है। और आप ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, वहां पे इन कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। आप हमारे साथ जुड़ के अपने सिलेक्शन की एक सीट को हमेशा के लिए कंफर्म कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।